दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। केमिकल की कुछ बहुत ही बेहतरीन कंपनियां हैं, उनमें से जो बहुत ही भरोसे लायक कंपनियां हैं जिनमें आप अगर देखें आंख मूंद के पैसा डाल सकते हैं, खासकर ऐसे मौसम में जबकि सारी कंपनियां 50% के आसपास करेक्ट हो चुकी हैं, तो वहां पे हमें एक अपॉर्चुनिटी देखनी चाहिए, क्योंकि केमिकल का सेक्टर पूरी तरीके से गिरा हुआ है और इस चीज़ का लाभ आपको भविष्य में आने वाले समय में मिलेगा। तो आज हम बात करेंगे दीपक नाइट्राइट के बारे में, उनके क्वार्टरली रिजल्ट्स भी देखेंगे तो क्या संभावनाएं लगती हैं आगे आने वाले समय में। कुछ अच्छी चीज़ें अगर देखने को मिल जाए कि जैसे कि इस कंपनी में क्या चल रहा है वो भी देखते हैं। एक नज़र में यहाँ पे बिजनेस देख लीजिए, जैसे कि आप देख सकते हैं बेसिक केमिकल्स में है 46%, 16% परफॉर्मेंस प्रोडक्ट्स में है और 38% जो है फाइन एंड स्पेशलिटी केमिकल्स में आ जाते हैं। तो केमिकल्स में ये सारे एप्लीकेशंस हो जाते हैं, जैसे डाइज एंड पिगमेंट्स हो गया, एग्रो केमिकल्स, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री हो गई, फ्यूल एडिटिव्स हो गए, रबड़ इंडस्ट्रीज हो गई, पेपर हो गए, डिटर्जेंट्स हो गए, पर्सनल केयर में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। बाकी का दूसरा जो बिजनेस सेगमेंट्स है इनका जो फिनाइल का है, जिसमें फिनॉल और एसीटोन, ये बिजनेस भी अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा फल फूल रहा है। तो Deepak nitrite and Deepak phenolics, कुछ इनके जो बड़े क्लाइंट्स हैं जैसे कि BASF हो गया, सिंजेंटा हो गया, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ हो गया, बेयर ग्रुप हो गया, लैंक्सेस हो गया, UPL हो गया, इंडियन ऑयल, क्लैरियंट एंड सैल्टिगो। 30 से ज़्यादा कंट्रीज़ में इनकी प्रेजेंस है और भारतवर्ष में भी अच्छा खासा इनका मार्केट शेयर है, जहां से इनको बेहतरीन रेवेन्यू प्राप्त होता है और बाकी 35% से ज़्यादा इनको एक्सपोर्ट से आता है। अब स्टॉक प्राइस पे आइए हम चर्चा कर लेते हैं। अभी आज यानी कि करीब 31 मई को दोपहर को दो हज़ार चौहत्तर रुपये की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है और जो 52 वीक हाई रहा यानी कि साल का, वो 2356 और लाइफ टाइम जो हाई रहा अगर देखते हैं तो वो 3000 के आसपास। लो जा चुका है 1681 का। तो अगर देखें 3000 का स्टॉक प्राइस ये हाई बना चुका है, जब इसके अच्छे दिन थे, जब पूरे भारतीय बाजार के अच्छे दिन थे, पूरे केमिकल सेक्टर के अच्छे दिन थे, तो यहाँ से आप देखेंगे तो करीब 30% से ज़्यादा ये गिर चुका है। लेकिन अगर अपॉर्चुनिटी की तरफ देखते हैं तो वहीं 2000 रुपये में खरीदा गया स्टॉक अगर 3000 का भी ये अपना हाई भी बनाया, जब अपना हाई तोड़ेगा तो यहाँ पे 50% का जो है एक अवसर दिखता है। एक साल में देखा जाए तो सेविंग अकाउंट्स वाले रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन 6 महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको 4.5% का नुकसान हो रहा है। 28,000 करोड़ के आसपास इसकी मार्केट कैपिटल है और 2 की फेस वैल्यू इस स्टॉक की है। अगर 5 सालों में देखें तो परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी खासी नज़र आ रही है और अभी जाके ये फिलहाल गिरते गिरते थोड़ा सा थमसा गया है।
33 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है, प्राइस टू बुक वैल्यू 6.92 का है। डिलीवरी यहाँ पे 28% के आसपास और डिविडेंड भी मामूली सा पे करता है। चेक करेंगे क्वार्टरली रिजल्ट्स, जैसे कि मार्च का जो क्वार्टर रहा, क्वार्टर फोर में 1961 का टोटल जो है व्यापार हुआ, जबकि पिछले क्वार्टर में था 1991 का। तो यानी कि क्वार्टर दर क्वार्टर बिजनेस में थोड़ी सी यहाँ पे तकल्लुफ देखी गई है। 30 करोड़ के आसपास का यहाँ पे डाउन है। पिछले वर्ष का क्वार्टर देखते हैं यानी मार्च 22 में तो अट्ठारह करोड़ की जो है यहाँ पे आमद हुई थी, तो उससे तो खैर मामूली से बढ़ के दिखाई दे रही है। इसी प्रकार से अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखते हैं तो 348 करोड़ का निकल के आया, जबकि पिछले क्वार्टर में था 315 करोड़ का, अब जबकि पिछले वर्ष के क्वार्टर में था 410 करोड़ का। तो आप ध्यान देंगे कि करीब जब रशिया यूक्रेन का वॉर शुरू हुआ था उसके पश्चात क्रूड ऑयल भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ गया था। साथ ही साथ अगर देखा जाए जो डिमांड थी वो कम हो गई, क्योंकि जर्मनी जैसी कंट्री, यूरोपियन कंट्रीज़ में या यूएसए कुछ कंट्रीज़ में थोड़ा इस समय स्लो डाउन लाया जा रहा है, तो इस वजह से आप देखेंगे तो सेल्स में यहाँ पे प्रभाव पड़ रहा है। इसी प्रकार से ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो पिछले वर्ष के क्वार्टर के मुकाबले तो कम आया है, लेकिन पिछले क्वार्टर्स थोड़ी सी राहत यहाँ पे देखने को मिल रही है कि खर्चों वगैरह में कंट्रोल यहाँ पे या रॉ मटेरियल में यहाँ पे कमी देखी गई है, क्योंकि ये कुछ प्रोडक्ट्स इंपोर्ट भी करते हैं, उसके बाद फिर उसको प्रोसेस करके बना के एक्सपोर्ट या फिर जो डोमेस्टिक में खपत करते हैं। नेट प्रॉफिट अगर देखें 234 करोड़ का रहा, पिछले क्वार्टर में था 209 करोड़ का, तो बढ़ के आया है, जबकि पिछले वर्ष के क्वार्टर में था दो सौ सड़सठ करोड़ का, उससे कम होके आया है। साल दर साल अगर हम देखते हैं ग्रोथ तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है। हर साल जो है बढ़ोतरी देखी गई है, यानी कि पाँच वर्षों की जो सेल्स ग्रोथ निकल के आ रही है वो सैंतीस परसेंट, जो कि काफ़ी लाजवाब है। तीन वर्षों की चौबीस परसेंट, जो कि बढ़िया है। और इसी प्रकार से अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं पाँच वर्षों का तो साठ परसेंट के आसपास निकल के आ रहा है कंपाउंडेड, जो कि शानदार है। तीन वर्षों का निकल के आ रहा है इलेवन परसेंट। उसका कारण है कि पिछले एक डेढ़ साल में इतनी ज़्यादा गिरावट हुई है या इतना ज़्यादा मुनाफा कम हुआ कि ऊपर के भी जो है आंकड़े थोड़े से कम दिखाई दे रहे हैं। परफॉर्मेंस वाइज अगर हम देखते हैं दस वर्षों में इसने करीब चौवन परसेंट का सी जी आर रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही कमाल के रिटर्न है। पाँच वर्षों में भी देखते हैं तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न दिए हैं, चौवन परसेंट के आसपास का सी जी आर निकल के आ रहा है। तीन वर्षों में भी इकसठ परसेंट का सी जी आर निकल के आ रहा है। लेकिन अगर देखें एक साल का, डेढ़ साल का अगर रिटर्न देखेंगे तो बहुत ही कम है। तो यहाँ पे जो गैप है ये फिल होना ज़रूरी है, आने वाले समय में ये भी आपको अच्छा रिटर्न मिल जाएगा। पाँच वर्षों की बत्तीस परसेंट यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी दिखाई दे रही है और लास्ट ईयर की तेईस परसेंट के आसपास। अब यहाँ पे हम क्वार्टरली कुछ नंबर्स देखते हैं, जैसे कि आप देखेंगे मार्च 2020 था एक हज़ार छप्पन करोड़ की सेल्स जून में कम हो गई, उसका कारण था यहाँ पे लॉकडाउन लग गया था। फिर धीरे धीरे बढ़ते हुए बढ़ोतरी होती गई, बढ़ोतरी होती गई। अगले क्वार्टर में 712 करोड़, फिर 900 करोड़, फिर 1009 करोड़, फिर दस सौ पचहत्तर करोड़, बारह सौ पंचानवे करोड़, तेरह सौ सत्तर करोड़, चौदह सौ बासठ करोड़, सत्रह सौ दो करोड़। फिर यहाँ सितंबर 2022 से वही आप समझ गए कि ये रशिया और यूक्रेन की वजह से काफ़ी दुष्प्रभाव पड़ा।
बहुत सारी चीज़ें होती हैं, डिमांड कम हो जाना, लॉजिस्टिक सिस्टम ख़राब हो जाना, उस समय तो बहुत ही प्रॉब्लम हो रही थी जब वॉर चल रहा था। इन सारी चीज़ों की वजह से कंसिस्टेंसी थोड़ा सा यहाँ पे रुक गई है पिछले तीन क्वार्टर में। अदरवाइज अगर आप देखेंगे 2000 करोड़ उन्नीस सौ बासठ करोड़ का यहाँ से रेवेन्यू होना चाहिए था 2200 करोड़, फिर 2500 करोड़, फिर यहाँ पे करीब करीब 3000 करोड़ हो जाना चाहिए था। तो ये जो कंसिस्टेंसी है या जो भी यहाँ पे कमी देखी गई है, ये भविष्य में जब भी पूरा करेगी, क्योंकि डिमांड तो बढ़नी है, कंजप्शन तो बढ़ना है, तो इस तरीके से इस कंपनी में काफ़ी पोटेंशियल है भविष्य में दो चार क्वार्टर या जब तक ये इश्यूज चल रहे हैं ठीक हो जाते हैं, तो मुझे लगता है कि ये फिर से जो है अच्छे रिटर्न बना के देने में सक्षम होगा। इसी प्रकार से अगर आप देखेंगे जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है, यहाँ पे महत्वपूर्ण चीज़ नोटिस करने वाली बात है कि कोई भी प्रमोटर अपने शेयर्स क्यों खरीद रहा है। देखिए पिछले वर्ष के क्वार्टर में यानी मार्च 22 में पैंतालीस दशमलव सात दो परसेंट थी होल्डिंग, एज इट इज़ रही, यहाँ पे मामूली सी कम हुई थी, लेकिन अब देखिए 49.73% हो गई है। ये प्रमोटर्स की होल्डिंग है, यानी कि अपने शेयर्स उन्होंने खुद बाय किए हैं। तो कहीं ना कहीं उनको मालूम है कि हमारे जो प्रोडक्ट्स हैं, हमारी जो कंपनी है, जो मार्केट में उसको प्राइस मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा, क्योंकि इस समय समस्याएं हैं केमिकल सेक्टर में पूरे। एफ आई आई जाहिर सी बात है कि किसी कंपनी में निकलते हैं, किसी में एंट्री लेते हैं, तो वो अभी प्रॉपर जो बड़े बड़े फंड हाउस या बहुत बड़ा पैसा आने वाला लिक्विडिटी है वो अभी नहीं आ रहा, वो फ्लो अभी नहीं आ रहा है। इसी वजह से जो भी एफ आई आईज कभी घटते हैं कभी बढ़ते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। जो डी आई आईज हैं वो अच्छे खासे हैं, अगर देखा जाए क्वार्टर दर क्वार्टर बढ़े हैं, दिसंबर से मार्च के मध्य में 15.6% हो चुके हैं। और रिटेल निवेशक या हम जैसे पब्लिक छोटे बड़े हर प्रकार की 28.110% हैं। ठीक है, कंपनी के पास कर्जा के नाम पे ज़ीरो है। देखिए 73 करोड़ का यहाँ पे दिखाई दे रहा है बोरोविंग्स, मुझे लगता है कोई छोटा मोटा बिल पेंडिंग होगा वही है। बाकी कंपनी के पास अच्छा खासा रिजर्व है 4000 करोड़ के आसपास, है ना। तो डेट फ्री कंपनी, किसी प्रकार की चिंता करने वाली बात नहीं, अच्छा खासा रिजर्व है। पाँच वर्षों में जो इसने रिटर्न बना के दिए हैं देखिए शानदार हैं, यानी कि अगर पाँच साल पहले किसी ने एक लाख की धनराशि इसमें डाली होती एग्जाम्पल के लिए, तो आज साठ मंथ्स बाद 744% का यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है, यानी कि उसका पैसा एक लाख आठ लाख चवालीस हज़ार की वैल्यू यहाँ पे बन रही है। तो रिटर्न भी अच्छे दे रहा है, प्रोडक्ट्स भी अच्छे हैं, कंपनी की डिमांड भी अच्छी, भारतवर्ष में भी काफ़ी अच्छा खासा मार्केट शेयर है, कंजप्शन है। तो मुझे लगता है ऐसी कंपनियों को पोर्टफोलियो में रखना, फंडामेंटली अच्छी कंपनियों को promoter wise, debt wise, business wise, ये कंपनी कभी आपको धोखा नहीं देती हैं। इनमें चाहे आप बड़ा पैसा भी डालें और धैर्यपूर्वक अगर एक लंबे समय तक बने रहते हैं तो अच्छा रिटर्न आपको बना के दे के जाएंगे ही जाएंगे। फिर भी दोस्तों कोई भी डिसीजन लेने से पहले ऐसी कंपनियों में ज़रूर स्वयं का स्वाध्याय करें। मुझे लगता है एस I P के लिए बढ़िया स्टॉक है और जिनका पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी लंबा है, पाँच साल, छः साल, सात साल, उनके लिए कंपनी ये हीरा कंपनी है, ज़बरदस्त रिटर्न बना के आने वाले भविष्य में भी देखी। आपके भी कोई सुझाव हो तो ज़रूर आपको इनबॉक्स में रख सकते हैं। Thank you for watching this video friends.